हलो स्ट्रेंट्स आ चुके फिर जिए नियू थेरम के साथ 8.7 क्या गया रहा है चलिए डिसक्स करते हैं फ़र डाइगनल वेट टेक्ट इस पर डाइगनल वपा कॉड़ी लेटर देखा आपके सामने कॉड़ी लेटर गिमेन है इसे बनाता हूँ चाहिए काड़ी लेटर रहो चाहिए प्याड़ोग्राम हो ठीक है सर यहां तक तो समझे में आ गया ए बी-सी डी डाइगनल और सफ़ी लेटर जो हैं बैसेट करते हैं इस अधर यिव्ट देहान दें गए यहहां को बनाम दे देता हूँ मैं क्या कहूंगा極ल स्टू बी-यो है और ए उटो-सी यह एक तरीके से गिविन कंडिशन हुई है अपके सामने है यह कैसा रूफ κι elabor Workers करना यह क् सkre़ जो अबशन है आपको कि अ अबीदी is in parallelogram ये proof करना parallelogram ना समझे के होंगे आपने सामने के opposite sides है pairs को वो आपको parallel proof करना in short तो शुरू करते हैं गरें दो triangle ले लूँगा मैं एक 1 ये N triangle AOD N triangle COP आपको दिखी रहा होगा इस triangle का DO side इस triangle का BO side आपको given है इस triangle का AO side और इस triangle का CO side ये भी आपको given है और angle AOD equal है angle CO B के reason क्या है इसका vertically opposite angles अब आप ध्यान देना ये angle इसके equal होगे अब आप देखो side angle side side angle side लग गया एकदम easy लेकिन naming थोड़ी सी important है ध्यान देना naming मैंने आगे AO लिखा है तो AO का pair को है CO है तो फिर मैं CO B लिखूँँगा इसको B आगे मत लिख देना CO B लिखना है उसके बाद देखो OD है O D equal O B के थी ने तो सही लिखा है अपनने और बीच वाला O angle O angle के equal है तो ये corresponding के तरीके से लिखने होते हैं आपको ये basic rule में आपको chapter 6 में चिखा है बहुत अच्छे से अगर आपने नहीं देखें तो देख ले ना chapter 6 में introduction part ये property लग गई S A S rule लग गया है यहां पर side angle side यहां तक समझ में आगे हैं हां सर आगे हैं अब इससे क्या समझ में आया इससे ही समझ में आया कि मेरे पास बहुत सारी चीज़े हैं जो equal निकल कर आई हैं मैं यहां समझाता हूँ आपको एक उनन एडी ओ लिखाना है C B O C P C T और ये वाला एंगल है भी आपके इस एंगल के equal होगा लेकि मेरा एक हो गया है तो मुझे दूर से निकालने की ज़रूत ही नहीं है हां सर ये भी ठीक है अगर ये वाला एंगल इस एंगल के एक वर है तो आपको जैड़ बंते वह दिख रहा है क्या बंते वह दिख गया आप कहा सकते हो एडी पैरिललल टू बी सी रीजन क्या है इसका अन्वर्ट्स ओफ आल्टरनेट एंगल एक्जम यही सिखाया था अब जब आपने ये दोनों ट्राइंगल लिए हैं तो आपने ये दोनों साइड पैरिलल प्रूफ कर दिया और अगर अब मैं ये दोनों ट्राइंगल लेता हूं अगर मैं ये दोनों ट्राइंगल लेता हूं कौन सा ये और ये ट्राइंगल तो ये दोनों भी मेरे पास जो है पैलल निकल जाएंगे हां सच तो मैं सिमिलर्ली लगा के लिख रहा हूँ आपकुछ इसको पूफ कर लेना सिमिलर्ली इन ट्राइंगल डी ओ सी एंड ट्राइंगिल बी ओ इन दोनों ट्राइंगिल को जब कॉंगरेंट प्रूफ करोगे न यह प्रॉपर्टी लग जाएगे दोनों मैं से एस ही लगए देखो इसमें भी यह पेर निकलेंगे से एस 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 यह वर्टिकल यह पाजेट तो आप यहां पर भी कह सकते हो एबी पैरिलल टू सीडी मैंने एक ही केस निकालके सिमिलरी डाल दिया दूसरे के लिए तो मैं कह सकता हूं यहां पर हैंस एबी सीडी इजैन पैरिलल लो ग्राप बताओ क्या समझ में नहीं आया यह थियोरम अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत लगे तो कमेंट से बताना अगर कुछ कमी है तो उसको सुधा रहेंगे मैं परफेक्ट हूं हो सकता है कोई डाउट है जो पॉइंट है जो मैं अच्छे से नहीं समझाया या आपको अच्छे समझ में नहीं आ रहा है उसमें कोई दिक्कत है तो और अच्छे समझने कोशिश करेंगे उसको यहीं पर किसी क्लासिस के अंदर आई होप क्लियर हुआ है मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए कुछ पए